हेलो फ्रेंस, वेलकम टू अपडेट, वो इन फ्रेंस कहते हैं कि प्रयार और जंग में सब जायज है और हसिन दिलरुबा मुवी इस बात की परफेक्ट एक्जाम्पल है मुवी बेस्ट है मिस्टर जिलर पे और इसे नेट्फिक्स पे रिलिज की गई है और सबसे पहले मैं बताना चाहती हूँ कि मुझे मुवी में सबसे अच्छी लगी विक्रांत मैसी की एक्टिंग उसकी एक्टिंग बिल्कुल रियल और नैचरल थी और ये तो पक्की है कि आप इस मूवी को देखने के बाद विक्रांत मैसी की डिसेंट एक्टिंग के फैन बन जाओगे और ताफसी पन्नू की एक्टिंग भी काफी अच्छी थी मूवी में इसके अलावा दया के साथ ताबर तोर केस सॉल्फ करने वाले फेमस शोर्स याइडी के आदित सेवास्तों की एक्टिंग और डायलोग डिलेवरे भी बहुत ही दमदार थी मूवी में दिखाया जाता है कि ताफसी पन्नू का जो करेक्टर है रानी उसके हस्बेंड यानि के विक्रांत मैसी के घर पे ब्लास्ट होने के करन मौत हो जाती है और इस ब्लास्ट के बाद घर पे उसका वो जला हुआ हाथ मिलता है जिसमे रानी लिखा हुआ होता है और पुलिस का पूरा सा कोलता है तापसी पन्नू यानि कि उसकी बीवी रानी पर तो इस मडल के पीछे कौन सी बड़ी साजिश होती है या उसकी बीवी ही असली गुनेगार है या फिर कहानी में कुछ और ही मिस्ट्री दबी हुई है यही देखने को मिलेगा आपको इस मुवी में मुवी की फर्सटाप ठोरी स्लो है मुवी के फर्सटाप में आपको सास्बाव के सिडियल वाले जगडे लब स्टोरी ये सब देखने को मिलेंगे फर्ट से विदना है कि सास बहु सीरियल में ये सब कुछ 20 साल तक चलता है वो भी धूमतनननन म्यूजिक के साथ उसे यहां आदे गंटे में यानि कि फर्स्ट आप में दिखाया गया है लेकिन सेकंड आप में स्टोरी यूटन लेती है और स्पीड पकड़ लेती है सेकंड आप की स्टोरी काफी इंट्रेस्टिंग है और इस मूवी की क्लाइमेक्स और एंडिंग भी काफी अलग और इंट्रेस्टिंग है इस मूवी के मिस्टरी को जिस तरह से प्रेजेंट किया गया है वो तरीका बहुत ही यूनिक और अलग था और साथ ही मुवी की एंडिंग भी सप्राइजिंग थी तो ओवराल मुवी की फर्स्ट हाफ थोड़ी स्लो थी और सेकंड हाफ इंट्रेस्टिंग बट विक्रान तुम ऐसी के एक्टिंग बहुत जबरदस्ती तो मैं इस वेब सेरीस को 5 में 3 स्टार देना चाहूंगी सो फ्रस आज का वीडियो यही पर खतम होता है मिलते हैं नेक्स वीडियो पे अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें, शेर करें और अपने कमेंट भी हमारे साच जरू शेर करें थैंक्स पर वाचिंग